हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको चिकन सिक्स्टिफाई बनाने की बहुती क्विक एड़ इजी रेसिपी बताने वाली हूँ तो आईए शुरू करते हैं चिकन सिक्स्टिफाई बनाने के लिए हमें चाहिए मैंने यहाँ पर 400 ग्राम बोनलेस चिकन लिया है जिसे मैंने धोका सारा पानी निकाल दिया है और मैं यहाँ पर चिंक्स सिक्रिट चिकन सिक्स्टिफाई मसाला यूज़ करने वाली हूँ इसे यूज़ करने से हमें बाके मसालों की जरुत नहीं पड़ेगी चिकन 65 मसाले से ही ये बहुती टेस्टी, जूसी और यमी बनेगा और मैं यहाँ पर स्मिट और जॉन्स जिंजर गार्लिक पेस यूज़ कर रही हूँ और वन एक चाहिए मैरिनेट करने के लिए और 7-8 कड़ी पत्ते और तलने के लिए तेल आईए चिकन मैरिनेट कर लेते हैं हमने यहाँ पर 400 ग्राम बोलनेस चिकन लिया है चिकन को बाउल में डाल लेते हैं दोस्तो मैंने इसे धोकर बिल्कुल ड्राइ कर लिया है जिसे मैरिनेट अच्छे से हो जाए अब हम इसमें स्मित और जॉन्स जिंजर गालिक पे तीन चमच के करीब डाल लेंगे दोस्तो मैं यहाँ पर चिंक्स चिकन 65 मसाला यूज़ कर रही हूँ इस मसाले को डालने से हमें कोई और मसाले की जरुत नहीं है यही मसाला चिकन को बहुती टेस्टी बना देगा और मैरिनेट करने के लिए 1 एक फोल लेंगे और 8-10 कड़ी पते डाल लेते हैं आईए अब हम इन सभी को अच्छे से मिला लेते हैं हम इसे इस तरह से मिला लेंगे कि सभी पीसीज पर मसाले अच्छे से कोट हो जाएं और कड़ी पते से बहुती अच्छा फ्लेवर आएगा अब हम इसे 10 मिनट के लिए मैरिनेट होने देंगे 10 मिनट हो गए हैं आईए अब हम इसे डीप प्राई कर लेते हैं गैस आन कर लेते हैं हम तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे तेल अच्छे से गर्म हो गया है अब हम इसमें चिकन के पीसीज को डाल लेंगे हम इसमें एक एक पीसीज को बड़ी अराम से डाल लेते हैं आप देख सकते हैं कि हमने तेल को काफी गर्म किया है अब हम इसे हलके हाथों से चला लेंगे जिसे अच्छे से चारो तरफ से फ्राई हो जाए ये देखी चिकन गोल्डन ब्राउन हो गया है गैस बंद कर देते हैं हमेने इतना ही फ्राई करना है आईए अब हम इसे टीशू पेपर पे निकाल लेते हैं अब हम इने सर्फ कर लेते हैं चिंक्स चिकन सिक्स्टिफाई मसाले से ये बहुती टेस्टी और यमी बना है आप इसे घर पर जरूर बनाएं आपको ये जरूर पसंद आएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी इसे कमेंट बाक्स में जरूर बताएं जल्दी मिलते एको ने रेसिपी के सब बाई बाई जल्दी में एको ये बनाएं आपको ये जरूर ढ़ाइऑों